हिमाचल परदेश एटलेटिक संग द्वारा आयोजित परदेश स्तरीय एटलेटिक स्परतेटा में हमिरपूर के खिलाडियों ने बहतर इंग परदेशन करते हुए ओवरॉल रनरब ट्रॉफी जीतने में स्वर्टा प्रापत की है हिमाचल परदेश एटलेटिक संग द्वारा आयोजित परदेश तरीय एटलेटिक स्परतेविता में हमिरपूर के खिलाडियों ने बहतर परदेशन करते हुए ओवरॉल रनरब ट्रॉफी जीतने में सफलता हासिल की है जिला एटलेटिक संग के अध्यक्ष पंकष भारतिय ने वीजेता खिलाडियों को बधाई देते हुए उनके उजबल भविशे की काम ना की उन्होंने जिला के सभी अटलेटिक्स प्रशिक्षकों अभी बापकों तथा खिलाडियों को बधाई देते हुए कहा कि उनके अथक मेहनत लगन से ही ये बहतर परिणाम संभव हो पाया है आपको बता दें कि प्रतियोगिता में हमिर्पूर के खिलाडियों ने 16 रजट तथा 6 कांसे पदग जीतने में कामयाभी हासिल की हमिर्पूर जिला ने पहली बार ओवर ओल अरनर अप ट्रॉफि भी जीती है वहीं पिछले साल जिला की टीम तीसरे स्थान पर रही थी तता इस बार महज दो अंकों से ही वेच चुकी है टीम के कोच के रूप में तरप्रिष्ट ठाकुर वा मेनेजर के रूप में अनिल शर्माग गए हुए थे प्रतिवीता में अंडर 14 में गुरु सिर्मन ने 100 मीटर वा 600 मीटर में 200 में पदक जीते आरेन संख्यान ने 200 मीटर में कांसे पदक जीता तो वहीं आरुश ने लंबी कूद में रजत पदक जीता दिव्यवर्मा ने 100 मीटर और 200 मीटर में सोण पदक जीता ओजस ने शौट पुट में कांसे पदक जीता अंडर 18 में लड़कियों के वर्ग में 100 मीटर और 200 मीटर में रंजना शर्मा को रज़त तथा पूजा को कांसे पदक मिला 800 मीटर में रिचा शर्मा ने रज़त तथा 1500 मीटर में शिवाली ने स्वन पदक जीता नैंसी ने शोट पूट में स्वन पदक जीता है लड़कों के वर्ग में राजीव ने 200 मीटर में रज़त पदक विशाल कुमार ने कां से पदक जीता अंडर 20 लड़कियों के वर्ग में 100 मीटर और 200 मीटर में मनीशा ने रज़त था आदिती ने कां से पदक जीता लड़कों के वर्ग में रोहित ने लंबी कूद में स्वान पज़क, साहिल ने अंडर 20 में लड़कियों के वर्ग में 100 मीटर, साहिल ने 1500 मीटर में रज़त पज़क जीता, 800 मीटर में प्यूश ने स्वान पज़क वा, साहिल ने रज़त पज़क जीता है महिला वर्ग में प्रिया ने 100 मीटर में स्वान पदक था 200 मीटर में रजित पदक दीता पुरिश वर्ग में सचिन ने 200 मीटर में रजित पदक रोहित चोहा ने शौट पुट में भी रजित पदक जीता बगतो चलक चोड़े से बेका आये मिलते हैं ब्रेक के बाग